हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले हैं कि EPF से संबंधित बहुत बड़ी अपडेट, कभी ना कभी इसकी ज़रूरत आपको कभी ना कभी होगी, क्योंकि आपको हम बता देते हैं जो आपका Pan Card होता है उसको आप अपने UAN और PF account में किस प्रकार से update करोगे। जब आप PF Withdrawal करते हो तो उस समय आपके जो कई प्रकार के TAX होते हैं उनसे आप बच सकते हो। तो आपका कम से कम अगर आप PF के अंदर अपना Pan Card नहीं डालोगे, नहीं update करोगे, तो आपका कम से कम 35% आपका कट सकता है पैसा आपके PF Withdrawal में से। तो आपको समझ में आ रहा होगा, आप भी अपना PF के साथ आपका जो Pan Card है उसको किस प्रकार से update करोगे वह मैं आपको बारीकी से सब कुछ बताऊंगा इस video में। बस आपको कुछ नहीं करना, बस video के अंत तक आपको पूरा बने रहना है, video स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला video सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
आप EPFO की साइट को ओपन कर लोगे, उसके बाद में आपको UAN और पासवर्ड की मदद से लॉगिन हो जाना है। आपको यहाँ पर एक बैनर सा नजर आ रहा होगा, तो आपको इस बैनर को यहाँ से क्रॉस के निशान से आपको यहाँ से इसको हटा देना है। तो मैं इसको हटा के आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद जैसे ही आप इस ऑप्शन पर आते हो तो आपके सामने यहाँ पर मैनेज का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, तो आपको मैनेज के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। मैनेज के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको kyc ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर नजर आ रहा होगा, आपको यहाँ नजर आ रहा होगा, मैं आपको कोशिश करता हूँ दिखाने की। तो आपको यहाँ पर बैंक, पैन, आधार ये वाले ऑप्शन नजर आ रहे होंगे। तो आपको मैं एक चीज बता देता हूँ, जो आपका बैंक का डिटेल था उसका मैं पहले ही video बना चुका हूं किस प्रकार से आप बैंक का इंफॉर्मेशन भरोगे, kyc कैसे update करोगे। लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूं जो आपका Pan Card है उस Pan Card को किस प्रकार से आप update करोगे। आपको यहाँ दिख रहा होगा Pan Card. और जो पासपोर्ट होता है वह जो इंटरनेशनल कर्मचारी होते हैं, जो इस देश, जो हमारा भारत देश है, इससे जाके बाहर कहीं काम करते हैं, बाहर के विदेश में, बाहर विदेश में जाके काम करते हैं, तो उनको पासपोर्ट चाहिए होता है। तो हमको इससे पासपोर्ट का हमको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम इंडिया के अंदर काम कर रहे हैं, तो हमें इंडिया के अंदर Pan Card, बैंक और आधार का ज़रूरत होता है। तो आपको समझ में आ रहा होगा, मेन अपना बैंक, पैन और आधार होता है। लेकिन आज हम आपको बता रहे हैं जो आपका Pan Card है उसको आपको किस प्रकार से डालना है, kyc update करना है। इस आपको पैन जो यहाँ पर दिख रहा है, आपको पैन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आता है। अब आपको यहाँ दिख रहा होगा एक आपको नाम दिख रहा होगा, जो नाम है आपका पैन डिटेल्स का वह आपको यहाँ शो हो जाएगा। अब आप इसमें कोई चेंजेस करना चाहते हो तो आप आराम से कर सकते हो। आपको समझ में आ रहा होगा, आपको यहाँ पर एडिट करना है। अगर आपका पैन नाम में कोई कमी है, कोई दिक्कत है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पर जो नाम आपको शो हो रहा है उसमें हमको चेंजेस करना है तो हम किस प्रकार से उसको चेंजेस करेंगे। आपको यहाँ से इसको बैक कर देना है क्योंकि हमारा इस नाम में कोई गैप नहीं है बीच में, तो हम इस प्रकार से इसको करेंगे। के यू एम ए आर, आपको समझ में आ रहा होगा, इस प्रकार से यह दिख रहा होगा आपको। अब यहाँ पर जो आपका पैन का जो डिजिट होता है, जो आपका 10 डिजिट होता है Pan Card का, वह आपको यहाँ पर डाल देना है। मैं आपको कोशिश करता हूँ दिखाने की। तो आपको जो पैन नंबर है वह आपको डाल देना, जो भी आपका हो 10 डिजिट का, उसके अंदर कैपिटल लेटर्स हो या आपका जो गणित का जो अक्षर होता है वह हो, तो आप इस प्रकार से डाल सकते हो। जैसे मैं इधर डाल देता हूँ, यहाँ मैं डाल रहा हूँ, आप देख सकते हो। इस प्रकार से आपको जो भी हो आपको डाल देना है। यह मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझा रहा हूँ, नाम भी मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे दे रहा हूँ। आप गिन सकते हो यह कितना डिजिट हो, हो रहा है। तो मैं थोड़ा आराम से इसको गिन लेता हूँ, तीन तीन छः, तीन तीन नौ और एक दस, यह मेरा दस हो चुका है डिजिट पर। अब आपको यहाँ एक सेव का ऑप्शन दिख रहा होगा, मैं आपको पूरा कोशिश कर रहा हूँ दिखाने की। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा सेव का ऑप्शन, ये इस प्रकार से मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ तीर के निशान से भी समझाने की। इस सेव के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पर आप इस सेव के ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा आ रहा है कि KYC आपका जो डिजिटल है वह आपका जो KYC update के लिए जा चुका है। आपको मैं इसको जूम करके और दिखा देता हूँ। KYC detail saved and will be seeded only after digital approval by employer. आप देख सकते हो यह जो आपने KYC update किया था Pan Card का, Pan Card के अंदर जो आपका नाम था वह और दस डिजिट डाल के आपने सेव पर क्लिक किया तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का मैसेज आ, आ चुका है। तो यह जो आपका KYC है, यह आपका KYC डिटेल्स अप्रूवल के लिए जा चुका है। जो आप, आपका जो KYC पेंडिंग ऑप्शन होता है, मैं आपको कोशिश करता हूं उसको दिखाने की। आप यहाँ नोटिस करोगे तो नीचे में आपको दिख रहा होगा KYC पेंडिंग फॉर अप्रूवल। इस ऑप्शन के अंदर आप जैसे ही इसको थोड़ा साइड की तरफ करते हैं तो आपको यहाँ पर नजर आएगा जो KYC का होता है। आप देख सकते हो स्टेटस में आप देखोगे तो यहाँ लिख रहा है pending with employer for digital signature. इसका मतलब यह है कि आपकी जो आपने KYC update की है Pan Card की, वह अब डिजिटल सिग्नेचर के साथ हस्ताक्षर होके ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगी। और मैं आपको बता देता हूं, अगर यह आपकी वेरीफाइड नहीं होती है आपके Pan Card में और आपके UAN और PF में किसी प्रकार का कोई कमी है तो आपका तो वह 60 दिन के अंदर रिजेक्ट हो जाएगी और आपको दोबारा अपडेट करनी होगी। आप रीमार्क में देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है पूरा कि आपकी ऑटोमेटिकली 60 डे के अंदर डेट में वो है निरस्त हो जाएगी। आपको समझ में आ रहा होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपना Pan Card को UAN और PF के साथ update कर सकते हो और आप भी अपना PF का पैसा Withdrawal होने पर जो कटता है उससे आप बच सकते हो। तो आशा करता हूं दोस्तों यह video आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा video? अगर मेरा video आपको पसंद आया तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।